नमस्कार दोस्तों, बर्ड एनिमल फैक्ट चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं इस दुनिया के सबसे बड़े तीसरे जानवर की। जी हां फ्रेंड्स, हाथी, गैंडा के बाद जो इस दुनिया का सबसे बड़ा जानवर है वो है Hippopotamus यानी दरियाई घोड़ा। फ्रेंड्स, ये एक सेमी एक्वाटिक एनिमल है, यानी ये पानी और ज़मीन दोनों जगह पर ही रह सकता है। फ्रेंड्स, चलिए इस जानवर के बारे में डिटेल्स में बात कर लेते हैं। Hippopotamus यानी दरियाई घोड़ा का जो साइंटिफिक नेम है वो है Hippopotamus एम्फीबियस। अगर बात करें इसके कुल साइज यानी आकार की, तो फ्रेंड्स इस जानवर की जो कुल लंबाई होती है वो तीन पॉइंट तीन मीटर से लेकर पाँच पॉइंट दो मीटर तक हो सकती है। वहीं अगर इसके कुल हाइट की बात करें यानी ज़मीन से इसकी कुल ऊंचाई की, तो वो एक पॉइंट तीन मीटर से लेकर एक पॉइंट छः मीटर के बीच में होती है। फ्रेंड्स, जो मेल Hippopotamus होता है उसका जो वजन होता है फ्रेंड्स वो पंद्रह सौ किलो से लेकर अट्ठारह सौ किलो तक होता है। वहीं फीमेल जो होती है वो वजन में कम होती है, उसका जो वजन होता है वो तेरह सौ से लेकर पंद्रह सौ किलो के बीच में होता है। बात कर लेते हैं इसकी Appearance की, यानी ये दिखने में कैसा होता है। तो फ्रेंड्स, Hippopotamus का जो शरीर होता है वो बहुत ज़्यादा भारी भरकम होता है। इसका जो पेट होता है वो काफ़ी लंबा और मोटा होता है। इसका मुंह भी काफ़ी ज़्यादा भारी होता है। फ्रेंड्स, Hippopotamus की जो पूंछ होती है वो काफ़ी छोटी होती है और इसके चारों पैरों में चार चार उंगलियां होती है, यानी एक पैर में कुल चार उंगलियां। फ्रेंड्स, अगर बात करें इसके स्किन कलर की, तो जो Hippopotamus यानी दरियाई घोड़े का स्किन होती है वो ब्राउन, ग्रे और ब्लैक कलर में पाई जाती है। आइए अब बात कर लेते हैं कि विश्व में Hippopotamus कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, Hippopotamus यानी दरियाई घोड़ा केवल अफ्रीका महाद्वीप में ही पाया जाता है। मैं उन देशों के नाम गिना देता हूँ जैसे Congo, Uganda, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Somalia, Sudan, Zambia और साउथ अफ्रीका। इनकी जो कुल संख्या है फ्रेंड्स वो एक लाख पंद्रह हज़ार से लेकर एक लाख तीस हज़ार के बीच में बताई गई है। फ्रेंड्स, जाम्बिया देश में सबसे ज़्यादा दरियाई घोड़े पाए जाते हैं जिसकी कुल संख्या चालीस हज़ार के आसपास है। वहीं दूसरे नंबर पर तंजानिया देश है जिसमें दरियाई घोड़ों की जो कुल संख्या है वो बीस हज़ार के आसपास बताई गई है। फ्रेंड्स, बात अगर करें Hippopotamus यानी दरियाई घोड़े के भोजन की, तो यह एक हर्बीवोर जानवर है यानी शाकाहारी जीव है। इसकी वजह से ये शाकाहारी भोजन करता है। इसके भोजन में जैसे ग्रास, फ्रूट्स, फ्लावर्स, पेड़ों की पत्तियां, उसके साथ साथ एक्वाटिक प्लांट्स हैं। फ्रेंड्स, एक्वाटिक प्लांट्स वो पेड़ पौधे होते हैं जो पानी के अंदर उगते हैं। एक दिन में Hippopotamus कुल पैंतीस किलो के आसपास भोजन कर लेता है फ्रेंड्स, और ये भोजन रात के समय ही सबसे ज़्यादा करता है क्योंकि दिन में ये अपना मैक्सिमम टाइम पानी में आराम करने में व्यतीत करता है। फ्रेंड्स, रात में ये लगभग चार से पाँच घंटे तक घास चरता है और ये घास चरते चरते लगभग पाँच किलोमीटर से लेकर सात किलोमीटर की दूरी को तय कर लेता है। फ्रेंड्स, भारी भरकम शरीर होने की वजह से Hippopotamus एक दिन में ढेर सारा पानी पी लेता है या एक दिन में छप्पन गैलन तक पानी पी सकता है। छप्पन गैलन यानी दो सौ पाँच लीटर के लगभग।
चलिए फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं Hippopotamus कितनी देर तक सोता है। फ्रेंड्स, Hippopotamus दिन में लगभग दस से लेकर बारह घंटे की नींद लेता है और ये अपनी मैक्सिमम जो स्लीप है वो पानी के अंदर ही लेता है। ज़मीन पर ये अक्सर कम सोता है क्योंकि इसको घास चरना होता है। अगर बात करें इसके रनिंग स्पीड की तो फ्रेंड्स, Hippopotamus की जो रनिंग स्पीड है वो तीस किलोमीटर पर आवर की है, यानी ये एक घंटे में लगभग तीस किलोमीटर की दूरी को तय कर सकता है। चलिए फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं Hippopotamus के मेटिंग सीजन की। तो फ्रेंड्स, इनका जो मेटिंग सीजन होता है वो मई से लेकर जुलाई महीने के बीच में होता है। Hippopotamus एक मोलिगैमस जानवर है, यानी फ्रेंड्स एक मेल कई फीमेल के साथ मेट करता है। फीमेल का जो गेस्टेशन पीरियड है यानी गर्भकाल का कुल समय है फ्रेंड्स वो आठ महीने का होता है। उसके बाद बच्चे का जन्म होता है। फ्रेंड्स, जो मादा Hippopotamus होती है वो बच्चे को जन्म पानी के भीतर ही देती है। ऐसे बहुत कम केसेस पाए गए हैं जब ज़मीन पर बच्चों का जन्म होता है। फ्रेंड्स, एक बार बच्चे को जन्म देने के बाद जो फीमेल Hippopotamus होती है वो अगले अट्ठारह महीने तक दोबारा गर्भकाल धारण नहीं करती, उसके बाद ही वो दोबारा गर्भवती होती है। चलिए फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं Hippopotamus के नेचर बिहेवियर यानी स्वभाव के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसके जो घुर्राने की आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा है। इसकी जो साउंड फ्रीक्वेंसी लेवल है फ्रेंड्स वो एक सौ पंद्रह डेसिबल की है, यानी अगर साधारण भाषा में कहें तो जब एक रॉकेट आवाज़ करते हुए हवा में उड़ता है तो उतनी ही ज़्यादा आवाज़ Hippopotamus अपने गुर्राने में निकालता है। फ्रेंड्स, दुनिया में ज़मीन पर रहने वाले जितने भी जानवर हैं उनमें से सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट Bite force Hippopotamus की ही है। जी फ्रेंड्स, इसकी जो Bite force है वो अठारह सौ बीस पी एस I की है। अगर शेर और बाघ की गर्दन इसके जबड़े में फंस जाए तो ये एक झटके में ही उनका काम तमाम कर सकता है। इसी के कारण ही फ्रेंड्स शेर और बाघ जल्दी इस जानवर से भिड़ते नहीं हैं। फ्रेंड्स, Hippopotamus यानी दरियाई घोड़ा पानी में अपना मैक्सिमम टाइम इसीलिए स्पेंड करता है क्योंकि ज़मीन पर जब सूरज की गर्मी इसको पड़ती है तो इसकी जो स्किन होती है उसमें इरिटेशन होने लगती है, यानी जलन होने लगती है। इसी जलन के बचने के कारण ये अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय पानी में ही व्यतीत करना पसंद करता है। फ्रेंड्स, आप लोगों ने सुना होगा कि Hippopotamus को गुलाबी पसीना आता है। फ्रेंड्स, वो एक पसीना नहीं होता बल्कि इसकी जो बॉडी होती है वो सूरज की गर्मी के कारण एक लिक्विड पदार्थ को उत्पन्न करती है और उसका जो ये पदार्थ जिसको हम लोग पसीना कह सकते हैं वो इसको सूरज की गर्मी से बचाने में मदद करता है। फ्रेंड्स, Hippopotamus एक बहुत ही अच्छा स्विमर है। ये पानी में बड़े ही मज़े से तैर सकते हैं। फ्रेंड्स, तैरते समय ये अपने आँख, कान और नाक को पानी की सतह के ऊपर ही रखते हैं ताकि ये आराम से सांस ले सके। फ्रेंड्स, Hippopotamus को ग्रुप में ही रहना पसंद है। इनका जो ग्रुप होता है वो पंद्रह से लेकर बीस मेंबर तक हो सकता है। फ्रेंड्स, आगे बात कर लेते हैं Hippopotamus के Habitate यानी किन जगहों पर रहना इसको पसंद है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि बता ही चुका हूँ कि Hippopotamus एक एक्वाटिक एनिमल है, यह ज़मीन और पानी दोनों पे ही रह सकता है। इसका जो विशेष कर रहने वाला स्थान है फ्रेंड्स वो है झीलें, नदियाँ और वेटलैंड्स। फ्रेंड्स, वेटलैंड्स वो वाला एरिया होता है जहाँ ढेर सारे पेड़ पौधे उगे हुए होते हैं और उसके चारों तरफ पानी भरा होता है।
स्वभाव से Hippopotamus बहुत ज़्यादा अग्रेसिव जानवर है फ्रेंड्स। आमतौर पर अफ्रीका में जहां पे सालाना सत्तर लोगों की मौत शेरों के कारण होती है, वहीं एक साल में Hippopotamus यानी दरियाई घोड़ा लगभग पाँच सौ इंसानी जानें ले लेता है। इसके स्वभाव को प्रेडिक्ट करना यानी अनुमान लगाना बहुत ही मुश्किल होता है फ्रेंड्स। आगे बात कर लेते हैं एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट की। फ्रेंड्स, Hippopotamus में मेटिंग, उसके बाद बच्चों का जन्म, इसके साथ साथ जो बच्चों का दूध पीना, ये सारा काम फ्रेंड्स पानी में ही होता है। ज़मीन पर केवल और केवल ये घास चरने के लिए ही आता है। Hippopotamus का जो ग्रुप होता है फ्रेंड्स, उसको ब्लोट कहा जाता है। आमतौर पर ग्रुप में जो सबसे स्ट्रॉन्ग Hippopotamus होता है वो ही ग्रुप की रक्षा करता है। ग्रुप में जो इनके बच्चे होते हैं तथा जो बूढ़े Hippopotamus होते हैं उनकी रक्षा का दायित्व ग्रुप के लीडर के ऊपर ही होता है। इसलिए जो ग्रुप का लीडर होता है वो अपने ग्रुप की रक्षा करने की खातिर बड़े बड़े जानवर जैसे शेर और बाघ से भी भिड़ जाता है। फ्रेंड्स, जो पहले रिसर्च हुई थी इस जानवर पर, तो लोगों में ऐसा माना जाता था कि Hippopotamus एक सुअर की प्रजाति का जानवर है, लेकिन बाद में इसका खंडन हुआ और ऐसा कहा जाने लगा कि Hippopotamus जो है वो व्हेल मछली की प्रजाति का जानवर है फ्रेंड्स। लेकिन लेटेस्ट हुई रिसर्च में यह बात साबित हो चुकी है कि Hippopotamus किसी भी दूसरे प्रजाति से बिलोंग नहीं करता है। ये प्रजाति अपने आप में ही एक अकेली प्रजाति है। अब बात कर लेते हैं इनके प्रेडेटर्स यानी वो कौन से जानवर हैं जो Hippopotamus का भी शिकार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग उन जानवरों से परिचित ही हैं जैसे शेर, लकड़बग्घे यानी हाइना और क्रोकोडाइल यानी मगरमच्छ। जी हाँ फ्रेंड्स, लेकिन जो बेबी Hippopotamus होते हैं या जो बूढ़े और कमज़ोर Hippopotamus होते हैं केवल उन्हीं का ही शिकार हो पाता है। लेकिन जो एडल्ट हैं यानी बड़े और जवान Hippopotamus जानवर है फ्रेंड्स, उनका शिकार नहीं हो पाता है क्योंकि ये अपने आप को बचा लेते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं इनके कुल Life Span की। तो फ्रेंड्स, जंगल में Hippopotamus यानी दरियाई घोड़े के कुल जीवन काल की अवधि है वो चालीस वर्ष से लेकर पचास वर्ष के बीच में होती है। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इनके Conservation Status यानी संरक्षण पर। तो फ्रेंड्स, I you C N यानी International Union for Conservation of Nature ने Hippopotamus जानवर को रेड लिस्ट में डाला है, यानी ऐसे प्रजाति जो विलुप्त होने के कगार पर है। फ्रेंड्स, Hippopotamus की चमड़ी काफ़ी मोटी होती है। इनकी चमड़ी और दांतों की डिमांड की वजह से अवैधानिक तरीके से इनका काफ़ी शिकार हुआ है पास्ट में, जिसकी वजह से ही आई you C N ने इनके शिकार पर रोक लगा दी है। अब इनकी संख्या धीरे धीरे बढ़ने लगी है। फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि ये वीडियो आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। कृपया वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी शेयर और सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सब लोगों तक पहुंच जाए और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो का आप लोग आनंद ले सकें। फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो में नए जानवर के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। Thank you, bye bye.